हेलो एवरीवन, क्या हाल चाल, welcome to my channel. So guys, ये वीडियो उन सभी बच्चों के लिए है जो अपनी नीट एग्जाम की तैयारी में स्ट्रगल कर रहे हैं और उनको कोई रास्ता समझ नहीं आ रहा कि कैसे अभी से पढ़ के वो अपने नीट एग्जाम में अच्छे मार्क्स ला पाएंगे। तो बेटा मेरा ये दावा है आप सबसे कि अगर आप इस वीडियो को पूरा देखते हैं और इसको 80% भी इंप्लीमेंट कर लेते हैं अगले 30 दिनों तक, तो आप NEET Biology में 340 प्लस मार्क्स 100% लाएंगे। और अगर आप इसको 100% इंप्लीमेंट कर लेते हैं तो आपके 360 में 360 मार्क्स गारंटीड हैं। तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। वीडियो शुरू करने से पहले एक अनाउंसमेंट वीडियो शुरू करने से पहले एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट भी है आप सबके लिए बेटा। आज जैसा कि रिपब्लिक डे है तो सबसे पहले आप सबको रिपब्लिक डे की हार्दिक शुभकामनाएं। इस रिपब्लिक डे के शुभ अवसर पर हम एक गिव अवे प्लान कर रहे हैं। अब इस गिव अवे के बारे में ज्यादा जानकारी आपको वीडियो के एंड में मिलेगा, बट इतना समझ जाइए कि हम कुछ स्टेथोस्कोप्स और आईपैड गिव अवे करने वाले हैं इस वीडियो के माध्यम से, तो एंड तक जरूर देखना। अगर इस चैनल पे नए हो तो इस चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन दबा दो ताकि आप कोई नोटिफिकेशन मिस ना करें। ठीक है, मैं आपको बेटा एक 30 डे का प्लानर बना के देने वाला हूं इस वीडियो के माध्यम से और स्टेप बाय स्टेप ये बताने वाला हूं कि आपको कब कैसे क्या पढ़ना है ताकि आप NEET Biology में फुल मार्क्स ला पाए। अब बोलोगे सर मैं आपकी बात क्यों मानूं, आपका क्या क्रेडिबल सोर्स है जिससे आपने पहले कुछ ऐसा प्रूव कराया हो? तो बेटा मैं आपको बता देना चाहता हूं, मैं 2019 से ऑनलाइन पढ़ा रहा हूं, उससे पहले मैंने ऑफलाइन बहुत पढ़ाया है, मैंने डॉक्टर्स को भी फिजियोलॉजी पढ़ाया है। तो मेरा लगभग आठ साढ़े आठ साल का एक्सपीरियंस जो बताता है उसको मैंने सब कुछ को मिला के एक कैप्सूल कोर्स बनाया जिसकी मदद से आपके फुल मार्क्स मैं इंश्योर कर रहा हूं। तो क्या किया हमने, तो बेटा 2021 में तुमने मेरी एक सीरीज देखी थी यूट्यूब पे, सबसे पहले एनसीईआरटी लाइन बाय लाइन पढ़ाना मैंने स्टार्ट किया था और आज भी वो यूट्यूब पे सबसे ज्यादा देखे जाने वाला प्लेलिस्ट है और उसने कम से कम 10,000 से ज्यादा डॉक्टर्स बनाए। 2023 में मैंने पहली बार एक सबसे स्मार्ट किताब बायोलॉजी हैंडबुक लॉन्च की जिसको एक दिन में ही अमेजॉन ने बेस्ट सेलर घोषित कर दिया था। पहले दिन इस किताब की 10,000 कॉपी सेल हुई और टोटल जो 25,000 कॉपीज हमने लॉन्च की थी वो 25,000 कॉपीज 3 महीने में सेल हो गई और आज तक बच्चे इस हैंडबुक की डिमांड करते हैं। तो इसी हैंडबुक के बेसिस पे मैंने एक किताब बनाई जिसका नाम है NEET Biology in 30 days. अब सिर्फ ये किताब नहीं है बेटा, ये एक पूरा का पूरा कोर्स है और कैसे ये हर स्टेप में आपको हेल्प करेगा वही हम इसके माध्यम से समझेंगे।
तो बेटा दो तरह के बच्चे आपके, एक तो जो पहले जीरो लेवल पे हैं उनकी बात करेंगे, फिर बात करेंगे जो बच्चे जिन्होंने थोड़ी बहुत बायोलॉजी पढ़ी है और उनको रिवाइज करना है उनकी भी बात करेंगे। दोनों की स्ट्रेटेजी थोड़ी अलग होगी तो दोनों समझते हैं। तो सबसे पहले अगर हम बात करें, कोई एक बच्चा है जो जीरो लेवल पे है तो वो क्या करेगा। तो जो जीरो लेवल पे बच्चा बेटा उसको एक मैं थर्टी डे का शेड्यूल दूंगा, ठीक है, मैं शेड्यूल लास्ट में भी बता दूंगा, और उसको मैं एक थर्टी डे का टाइम टेबल भी दूंगा, ठीक है। मैं सिर्फ बायो का शेड्यूल और टाइम टेबल आपको बता रहा हूं, फिजिक्स केमिस्ट्री का आप उसके हिसाब से अपने आप एडजस्ट कर सकते हैं, ठीक है। मैं आपको दिन में सिर्फ छह घंटे पढ़ने के लिए कह रहा हूं, ठीक है, फॉर थर्टी डेज, और मैं इंश्योर कर रहा हूं कि आपके थ्री सिक्सटी मार्क्स आ जाएंगे। अब कैसे होता है ये, ये मैं आपको समझाता हूं। बेटा देखो, बायोलॉजी में दो तरह के चैप्टर हैं। एक को हम कहते हैं रट्टाफिकेशन चैप्टर, ठीक है, और दूसरा होता है कॉन्सेप्चुअल चैप्टर, जैसे cell the unit of life, cell cycle and cell division, genetics, biotechnology, ये सारे कॉन्सेप्चुअल चैप्टर्स हैं। Living world, biological classification, plant kingdom, animal kingdom, plant morphology, ये सारे रट्टाफिकेशन चैप्टर्स हैं, है ना। और कुछ चैप्टर जो कॉन्सेप्ट और रट्टाफिकेशन का मर्ज होता है, जैसे इवोल्यूशन हो गया, इन तरह के चैप्टर्स होते हैं, ठीक है। जो रट्टाफिकेशन चैप्टर होते हैं बेटा, उनको आपको सिर्फ और सिर्फ एनसीईआरटी से पढ़नी चाहिए और ये एनसीईआरटी की ही मल्टीपल रीडिंग करनी चाहिए, जिससे आपका रट्टाफिकेशन चैप्टर आपके दिमाग में बैठ जाए और इस पर डायरेक्ट क्वेश्चन आपको देखने को मिलते हैं। कॉन्सेप्चुअल चैप्टर को आपको एनसीईआरटी तो कवर करना ही पड़ता है, प्लस एनसीईआरटी के अंडरलाइंग कॉन्सेप्ट इसको भी देखना पड़ता है। तो हमने क्या किया बेटा, हमने हर दिन के हिसाब से आपके लेक्चर्स बनाए तीस दिन का, ठीक है। मैं आपको दिखाऊंगा कैसे डे वन का लेक्चर है, कैसे डे टू का लेक्चर है, और हम एक आपको सिलेबस ट्रैकर भी देते हैं जिससे आप टिक लगा सकते हैं कि आपने क्या कंप्लीट कर लिया तीस दिन में। तो ये सिलेबस ट्रैकर भी आपको एंड में मिलेगा, मैं सब कुछ आपको एंड तक दिखाऊंगा, ठीक है। तो आपको सबसे पहले क्या करना है, ये लेक्चर लगानी है। अब ये जो लेक्चर है ये इंक्लूडिंग एनसीईआरटी रिव्यू है, मतलब हंड्रेड परसेंट एनसीईआरटी इसमें कवर्ड है, और जो कॉन्सेप्चुअल चैप्टर्स हैं उसमें हम अंडरलाइंग कॉन्सेप्ट के लिए थोड़ी एनसीईआरटी से बाहर भी गए हैं, ताकि आपको जीरो लेवल से, मतलब तुमको अगर सेल क्या होता है वो भी नहीं पता है तो भी तुमको इस लेक्चर से सब कुछ समझ में आएगा। और सबसे इंटरेस्टिंग बात है कि ये लेक्चर सिर्फ और सिर्फ हंड्रेड आवर्स का टोटल है, इससे ज्यादा का नहीं है, ठीक है। हाँ, एक सौ चार, एक सौ पांच घंटे का, मतलब हंड्रेड आवर्स के राउंड का है, इससे ज्यादा का ये लेक्चर नहीं है। बोलोगे सर कैसे, दूसरे टीचर तो एक एक चैप्टर में बारह बारह घंटे, चौदह चौदह घंटे लगे आते हैं। यहीं पे हमारा काम आता है स्ट्रैटेजी। देखो मेजर काम क्या है लेक्चर का, समझाने का।
आप अगर लिख लिख के पढ़ाते हैं, अब देखो तुम्हारे पास टाइम नहीं है लिख लिख के पढ़ने का, तो उसी लिए लिख लिख के वाला जो पार्ट है उसके लिए किताब है जहां पे सारे नोट्स जो हम पढ़ा रहे हैं वो लिखे हुए हैं। तो आपको नोट्स लिखने का टाइम नहीं बनाना, आपके पास एक नोट्स है, हम उसी नोट्स से पढ़ा रहे हैं, तो आपको उस नोट्स में ही कुछ कुछ चीजें ऐड करनी है। तो जो नोट्स बनाने में आपको पांच छह घंटे लग जाते, वही काम आपका लेक्चर में डेढ़ से दो घंटे में हो जा रहा है। तो वहां आपका क्या है, लगभग सत्तर परसेंट टाइम बचता है। तो यही वाली बात हम अपने लेक्चर के साथ करते हैं। तो आपने लेक्चर लगा लिया, ठीक है, इसका शेड्यूल मैं अभी दिखाऊंगा, ठीक है। अब जो बच्चे जीरो लेवल पे हैं उनको इन लेक्चर्स को एटलीस्ट दो बार देखना पड़ेगा, और जो बच्चे रिवीजन कर रहे हैं उनको इसी लेक्चर को 1.5x स्पीड पे एक बार देखना पड़ेगा। तो यही आपका टाइम थोड़ा बढ़ गया सर, और जो इनका रिवीजन वाले का टाइम है उनका टाइम थोड़ा कम हो गया, लेकिन करना दोनों को एक बार ये लेक्चर पूरा देखना है, ठीक है। अच्छा, हमने क्या किया इस लेक्चर में कि जैसे मान लो कि तुमको एनिमल किंगडम के एग्जाम्पल याद नहीं होते, तो इतने सुंदर से टेबल फॉर्म में सब कुछ एक्सप्लेन कर दिया, इसके पीवाईक्यू टैग कर दिए, तो तुमको फ्रीक्वेंटली आज टॉपिक का ही पता चल जाएगा। मैं तुम्हें नोट्स भी दिखाता हूं, ठीक है, मैं अगर तुम्हें बोलोगे तो नोट्स भी इसका दिखाता हूं। तो जैसे तुम ये नोट्स देखो इसका, ठीक है, ये हमारे नोट्स हैं, तो आप देखो कि सब कुछ टेबल के फॉर्म में, जैसे सिंपल स्क्वामस एपिथेलियम, क्यूबॉइडल, तो तुमको डिफरेंस के फॉर्म में तुम याद कर सकते हो। और हमने सारे पीवाईक्यूज टैग कर दिए कि तुम्हें जो भी जानना हो वो सब कुछ तुम एक टेबल के फॉर्म में याद कर लो। और ये एनसीईआरटी की ही लैंग्वेज है, लैंग्वेज ही मैंने चेंज नहीं की है एनसीईआरटी की, आप देखो उसमें, ठीक है। प्लस तुम फ्रॉग देखोगे तो तुम्हें पूरा मजा ही आ जाएगा। जैसे अगर आप कॉकरोच देखो और फ्रॉग देखोगे तो पूरा फ्रॉग आपको टेबुलर फॉर्म में एक्सप्लेन कर दिया गया है, ठीक है। ये तो कॉकरोच ही चल रहा है, थोड़ा लोड ये स्लो हो रहा है क्योंकि बहुत भारी फाइल होती है ना, बहुत ग्राफिकल किताब है। देखो कितना पॉइंट पॉइंट वाइज देखो, फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम कैसा है, इंपॉर्टेंट वर्ड्स को हाईलाइट कर दिया। तो जो पढ़ने का एनसीईआरटी का टाइम तुम्हारा किसी चैप्टर को पढ़ने का दो घंटा है, तो वही काम तुम पंद्रह मिनट में पढ़ के रिवाइज कर पाओगे, ठीक है। देखो देखो फीचर्स ऑफ फ्रॉग कितने सही से तुमको अरेंज करके एक्सप्लेन कर दिया गया। डाइजेस्टिव सिस्टम पूरा इसका सिस्टम कैसे कैसे कहां कहां क्या हो रहा है, देखो। तो इतनी प्यारी किताब हमने बना दी ना कि जिससे तुम्हारा नोट्स मेकिंग टाइम जीरो हो गया, और ऐसे नोट्स तुम खुद से बना भी नहीं पाते क्लास में, ठीक है। तो आपने स्टेप वन क्या किया, ये लेक्चर लगाया, और इसके बाद आपको एनसीईआरटी पढ़ने की जरूरत नहीं है, this is more than sufficient, ठीक है सर। आपने ये काम किया तो आपके सिलेबस ट्रैकर में एक टिक होगा कि आपने लेक्चर लगाया, लेक्चर, ठीक है, और दूसरा टिक होगा कि आपने पीवाईक्यू किए इसके, आपने एग्जाम्पलर किए इसके और आपने प्रैक्टिस किया इसका, ठीक है। और लास्ट में होगा आपने इसको रिवाइज किया कि नहीं। तो ऐसे आपके पांच टिक बनेंगे यहाँ पे, ठीक है। अच्छा, अब सर कहां से मैं पीवाईक्यू और एग्जाम्पलर करूं, मेरे पास तो किताब ही नहीं पीवाईक्यू एग्जाम्पलर की। तो आप क्या कहें, यहां पे सीधे जाएंगे, ठीक है, हाँ जी कोई बात नहीं, ठीक है। तो यहां पे आपको ऑप्शन है इस किताब को परचेज करने का, NEET Biology in 30 days. मैं दिखा देता हूं कैसे इस किताब पे क्या क्या होता है। तो आप ट्राई डेमो पे जाइए, तुम एक चैप्टर देख लो खुद से, तुमको समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो सेक्सुअल रिप्रोडक्टिव फ्लावरिंग प्लांट का डेमो मैंने अपलोड करके ऑलरेडी रखा हुआ। तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, आपने इसकी लेक्चर देखी। तो जैसे सेक्सुअल रिप्रोडक्टिव फ्लावरिंग प्लांट तुम्हें टीचर्स ने सालों में पढ़ाया होगा, मैंने इसको देखो तीन घंटे तेरह मिनट पे पढ़ाया, तुम्हें दिख नहीं रहा होगा, रुको, तीन घंटे तेरह मिनट पे पढ़ाया, ठीक है। तो आपने यहां पढ़ लिया, ठीक है। किताब के पास आपके नोट्स हैं, आप साथ के साथ, जैसे आप देखोगे कि मैं इसमें लिख के भी कुछ फ्लावर बना के भी पढ़ा रहा हूं, लिख के भी पढ़ा रहा हूं, तो आप अपने ही बुक में उसको ऐड करते रहेंगे और जो हमने नोट से पढ़ा उसको भी आप हाईलाइट करते रहेंगे मेरे साथ, तो आपका साइमल्टेनियस रिवीजन हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद आप क्या करेंगे, उसके बाद वापस आप जाएंगे, ठीक है, वापस चले गए यहां पे फिर से, ठीक है, और पीवाईक्यू और एग्जाम्पलर पहले प्रैक्टिस करेंगे। तो 10 साल के पीवाईक्यू और एग्जाम्पलर यहाँ पे आप स्टार्ट प्रैक्टिस पे क्लिक करेंगे और आप ये पीवाईक्यू और एग्जाम्पलर सॉल्व करेंगे। जो क्वेश्चन आपसे नहीं बन रहा उसका स्क्रीनशॉट ले लेंगे और उसको अपने मिस्टेक नोटबुक में डाल देंगे, ठीक है। उसके बाद सर आपने पीवाईक्यू और एग्जाम्पलर कंप्लीट कर लिया, जिस टॉपिक में आपको पीवाईक्यू और एग्जाम्पलर में दिक्कत हुआ उसका सॉल्यूशन बेस में दिया हुआ है, आप सॉल्यूशन नीचे जाके देख लिया, ठीक है। अब आपको क्या करना है, अब आपको फिर यहां पे प्रैक्टिस का ऑप्शन होगा, जहां पे चैप्टर वाइज मॉक टेस्ट है, सब तरह के क्वेश्चन है। तो जैसे इसमें 80 क्वेश्चन इसके दिए हुए हैं, आप यहां पे स्टार्ट करेंगे, ठीक है। अब मान लो कि तुमने पहला क्वेश्चन अटेम्प्ट किया, दूसरा क्वेश्चन अटेम्प्ट किया, जो भी सही गलत आपको पता चल गया। आपको जहां पे सॉल्यूशन में दिक्कत है आप उसका टेक्स्ट सॉल्यूशन भी देख लीजिए और इसका स्क्रीनशॉट रख लीजिए जो आपके फ्लैश कार्ड के तरह काम करेगा, ठीक है। तो ये काम आपको करना है। तो क्या भैया लेक्चर लगाया, लेक्चर के बाद आपने पीवाईक्यू किए, आपने एग्जाम्पलर किए, 10 साल से बियॉन्ड पीवाईक्यू करने की जरूरत नहीं है, और आपने चैप्टर वाइज मॉक टेस्ट देके प्रैक्टिस कर लिया, ठीक है सर। आपका डे वन का टारगेट खत्म। अब रात में जब आप सो रहे हो तो आप क्या करोगे कि जो कुछ भी आपने स्क्रीनशॉट लेके रखे हैं एक चैप्टर के, उसको रात में एक बार देख लोगे, मतलब 15 मिनट रिवीजन कर लिया और आपका चैप्टर डन, ठीक ठीक है सर। तो ये आपका डे वन का टारगेट होगा, ठीक। तो आपको देखोगे पूरा डे वन का 30 दिन का शेड्यूल हमने दिया है। तो डे वन पे हम living world of biological classification update करेंगे, ऑलरेडी अपडेटेड है ये वीडियो।
आज तुम्हारा प्लांट किंगडम चला जाएगा, कल एनिमल किंगडम, फिर प्लांट मॉर्फोलॉजी, फिर प्लांट एनाटॉमी, फिर एनिमल टिश्यू, कॉकरोच, फ्रॉग, फिर cell the unit of life, फिर बायोमोलिक्यूल्स। और इसमें एडेड टॉपिक इंक्लूडेड है, लेटेस्ट एनटीए के सारे एडेड टॉपिक इंक्लूडेड है। Cell, photosynthesis, respiration, plant growth, breathing, body fluids, excretion, movement, सारा आपको देखो हमने टारगेट वाइज आपको दे दिया है। और इसका आपको बकायदा सिलेबस ट्रैकर मिलता है हर दिन का, जिसको आप टिक लगा सकते हो। तुम कभी भी शुरू कर दो, आज से शुरू कर दो, कल से शुरू कर दो, परसों से शुरू कर दो, आप इसको शुरू कर सकते हैं, ठीक है। शेड्यूल आपको क्या रखना है, अगर आप मेरा शेड्यूल फॉलो करना चाहते हैं तो ये स्टडी प्लान है आपका। एवरेज आपके दिन के चार घंटे के लेक्चर का टाइम होगा, जिसमें आपने लेक्चर लिखे। तो सुबह देख लो सबसे अच्छा, सात से नौ एक लेक्चर देखा, दस से एक कर दिया मैंने, दस से बारह है ना, बारह पीएम तक आपने एक लेक्चर देखा, ठीक है। मैंने इसे बायो का शेड्यूल बनाया बेटा, आप इसके बीच के टाइम में फिजिक्स केमिस्ट्री भी अपना डाल सकते हैं। टोटली तो आपको बारह घंटा पढ़ना चाहिए, तो छह घंटे अगर आप बायो को दे रहे हैं तो छह घंटे आप एक दिन फिजिक्स को दे दो, एक दिन केमिस्ट्री को दे दो, और आपका पूरा सिलेबस कंप्लीट होता रहेगा, ठीक है। तो दस से बारह आपने ये आपका क्या कर लिया, लेक्चर पार्ट टू कर लिया, ठीक है। दो से साढ़े तीन आपने वो प्रैक्टिस टेस्ट जो मैंने आपको दिखा उसका दिया और उसका एनालिसिस किया। अस्सी क्वेश्चन करने में तुमको चालीस मिनट लगेगा, बाकी के जो आपको पैंतालीस मिनट है वो आप एनालिसिस में लगा दीजिए, ठीक है। और साढ़े चार से साढ़े पांच आपको पीवाईक्यू और एग्जाम्पलर करना है, और इसके साथ एक और चीज करना है जो मैं आपको बता रहा हूं कैसे मिलेगा। एक मेरी किताब थी बेटा, इसका नाम था बिटवीन एनसीईआरटी लाइन। तो हमने इसमें क्या किया, इसका फिल इन द ब्लैंक्स बना दिया इसको, एनसीईआरटी के हर लाइन का फिल इन द ब्लैंक्स है, ठीक है। और इसकी बुक जो है, इसकी पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे अवेलेबल है मेरे इसी नाम से, बिटवीन एनसीईआरटी लाइन। मैं फिर से अभी अपलोड कर दूंगा अगर जो बच्चे नहीं है तो टेलीग्राम चैनल पे आप चले जाइए और इसका प्रिंट आउट निकाल लीजिए। आप बोलोगे सर ये किताब क्यों नहीं आपने छाप दी, तो बेटा बहुत पतली किताब है, डिलीवरी में बहुत पैसा लग जाता है, तो जितने का किताब नहीं होगा ना उतने का डिलीवरी चार्ज लग जाएगा, तो इसका आप प्रिंट आउट निकाल लीजिए और जैसे आपका चैप्टर खत्म होता है इस एनसीईआरटी वर्कबुक को भर दीजिए, ठीक है। इसके भी वीडियो यूट्यूब पे पड़ी हुई है, तो अगर आप किसी क्वेश्चन में अटक रहे हो तो इसका वीडियो यूट्यूब पे पड़ा हुआ है जो आपके रिविजन के लिए हेल्प करेगा। तो इस तरह से आप पूरा अपना शेड्यूल प्लान कर सकते हैं और आप रिवीजन कर सकते हैं। तो इससे तुम्हारा पूरी बायोलॉजी कंप्लीट हो जाएगी, ठीक है। सर तीस दिन में हमने बायोलॉजी कंप्लीट कर ली, तो क्या इसके बाद आपको सो जाना है? नहीं सर, आपने जब बायोलॉजी इतना कंप्लीट कर लिया तो आपके बायोलॉजी में 300 प्लस मार्क्स आने लगेंगे। तो बोलोगे सर अब 300 से 360 मार्क्स लाने के लिए क्या करना पड़ेगा सर? तो 300 से 360 मार्क्स लाने के लिए आपको सर एक और काम करना पड़ेगा। क्या सर? आपको क्वेश्चन बैंक सॉल्व करना पड़ेगा, ठीक है। अब अगर आपके पास ऑलरेडी क्वेश्चन बैंक है, जैसे एनसीईआरटी एट फिंगर टिप्स है, मास्टर एनसीईआरटी, कोई ढंग की किताब है, तो आपको नई किताब खरीदने की जरूरत नहीं है। अगर आपके पास नहीं है तो मेरा आप टॉप टेन थाउजेंड क्वेश्चन का बायोलॉजी का क्वेश्चन बैंक खरीद सकते हैं, ठीक है। तो इसमें अगेन टॉपिक वाइज क्वेश्चन होते हैं, चैप्टर वाइज क्वेश्चन होते हैं, एग्जाम ड्रिल होता है और पीवाईक्यू और एग्जाम होता है। तो पीवाईक्यू एग्जाम तो आपने ऐप पे कर लिया, तो टॉपिक वाइज क्वेश्चन और एग्जाम ड्रिल आपको करना पड़ेगा। और इसमें हम 10 फुल मॉक टेस्ट भी बायोलॉजी के देते हैं इस क्वेश्चन बैंक के साथ, तो जिससे आपका फुल मॉक टेस्ट का भी प्रिपरेशन हो जाता है। और आपने जब ये पूरे क्वेश्चन कर लिए, 10,000 क्वेश्चन कर लिए इस थ्योरी के साथ, तो फिर आपके जो मार्क्स है धीरे धीरे 300 से 320 पे जाएंगे और 320 से 340 पे और 340 पे 360 में 360 मार्क्स आपके आ जाएंगे, ठीक है सर। कैसे परचेज कर सकते हैं सर इस किताब को, 30 डेज किताब को या क्वेश्चन बैंक को, ठीक है, उसके बारे में बात करते हैं। तो बेटा देखो, यहाँ पे आपको जाना है, मेरा वेबसाइट है फंडा बॉक्स डॉट इन, ठीक है। आप फंडा बॉक्स डॉट इन पे जब जाएंगे तो आपको पहला कॉम्बो ये दिखा होगा जहां पे सारे क्वेश्चन बैंक है मेरे और 30 डेज बायोलॉजी किताब है। फिर दूसरा कॉम्बो आपको दिख रहा होगा कि आपका 30 डेज की बुक है और क्वेश्चन बैंक है। अगर आपको नहीं लेना, आपको सिर्फ और सिर्फ 30 डेज की किताब लेनी है तो यहाँ पे जाओगे, यहाँ पे बाय नाउ का ऑप्शन आएगा, बाय नाउ पे क्लिक करोगे। अब बच्चे पूछते हैं सर ये कूपन कोड अप्लाई का ऑप्शन क्या डालना है? कुछ नहीं डालना बेटा, तुमको यहाँ पे प्रोसीड टू पे करना है। ये कूपन कोड किन बच्चों के लिए होता है बेटा, जो बच्चे अमेजॉन से किताब करते हैं। मान लो तुम अमेजॉन से किताब खरीदोगे तो तुमको यहाँ पे एक एक्टिवेशन कोड दिया रहेगा, ठीक है, जहां पे तुम्हारा लिखा हुआ है ना this book belongs to future doctor, तो वहां जहां पे आप नाम लिखोगे यहाँ पे एक एक्टिवेशन कोड होगा, इसको तुमको स्क्रैच करना है और किताब फंडा बॉक्स ऐप डाउनलोड करना है और यहीं पे वो एप्लीकेशन कोड डाल के प्रोसीड टू पे कर देना है, तो तुम्हें पैसे नहीं देने पड़ेंगे। अगर तुमने अमेजॉन से खरीदा है तो तुम्हारी फंडा बॉक्स बुक ऐप पे यहां से एक्टिवेट हो जाती है, ठीक है। चलो आपने प्रोसीड टू पे किया, आपने प्रोसीड टू पे किया, यहाँ पे प्रोसीड कर लोगे, बुक पेमेंट कर दोगे, ठीक है। अब बोलोगे सर आपने तो एड्रेस लिया ही नहीं, एड्रेस कैसे? तो बेटा एड्रेस के लिए देखो यहाँ पे, ये नीचे देख लो, यहाँ पे तुम्हारा प्रोफाइल सेक्शन है, यहाँ पे देख लो प्रोफाइल, तो यहाँ पे प्रोफाइल पे क्लिक करोगे, अपना नाम डिटेल वगैरह, फोटो लगाना है फोटो लगा दो, सब कुछ डाल दो, और यहाँ पे ये एड्रेस डिटेल भर दोगे, जिप कोड डालोगे सही से, सिटी डालोगे सही से, और पूरा एड्रेस अच्छे से पूरा एड्रेस डालोगे और सेव कर दोगे। जैसे एड्रेस सेव हो जाएगा आपको हम किताब डिलीवर कर देंगे, ठीक है। किताब की डिलीवरी बेटा 31 जनवरी से शुरू होगी और आपको अगर आप आसपास रहते हैं तो 2 तारीख तक डिलीवर हो जाएगा, नहीं तो थोड़ा लेट डिलीवर होगा, ठीक है। क्या क्या किताब पे मिल रहा है आपको, आपने देख लिया यहाँ पे ट्राई डेमो पे आप जाके देख सकते हैं। इस तरह का आपका हर चैप्टर बना देगा, लेक्चर, लर्न, रीड, प्रैक्टिस। तो अगर मान लो कि कहीं तुम किताब ले जाना भूल गए, कहीं ट्रैवल कर रहे हो, तो तुम यहाँ पे पीडीएफ ऐप से भी पढ़ सकते हो, ठीक है, और प्रैक्टिस भी तुम ऐप पे कर सकते हो। तो पूरा वन स्टॉप सॉल्यूशन तुम्हारे बायोलॉजी के लिए बन जाता है। क्या तुमने कभी ऐसी किताब देखी है? कोई पूरे इंडिया में ऐसी किताब एग्जिस्ट नहीं करती है। तो इसी बात पे आप अपनी neet 2024 की तैयारी शुरू कीजिए और ये 30 दिन का चैलेंज एक्सेप्ट कीजिए। अब बोलोगे सर आपने तो गिव अवे का बोला था, गिव अवे का क्या हो गया?
हाँ जी, तो गिव अवे पे बात करते हैं। तो बेटा आपको जो ये बुक है, अगर आप इस बुक को बिफोर ट्वेंटी सेवेंथ जनवरी परचेज करते हैं, ठीक है, ट्वेंटी सेवन जनवरी तक इस बुक की प्राइस हमने रखी हुई है। चलो मैं ट्वेंटी सेवन, कुछ बच्चे लेट देखेंगे, मैं इसको थोड़ा और बढ़ा देता हूँ, ठीक है, थर्टी फर्स्ट जनवरी कर देता हूँ, ठीक है। तो अगर आप इस बुक को बिफोर थर्टी फर्स्ट जनवरी परचेज करते हैं तो इस बुक की प्राइस है आपकी सेवन नाइन्टी नाइन रुपीज, ठीक है। और इस बुक को परचेज करने के बाद अगर आपके बायोलॉजी में थ्री सिक्सटी में थ्री सिक्सटी मार्क्स आते हैं तो आपको मैं एक आईपैड एयर दूंगा। तो तुम्हारे को क्या बढ़िया इन्वेस्टमेंट है, सात सौ रुपए के इन्वेस्टमेंट में पचास हजार का चीज मिल रहा है। बोलो सर आईफोन देते हैं लोग, आप आईफोन क्यों नहीं दे रहे हो? बेटा मैं हमेशा पढ़ाई की चीज देता हूं तुम्हें, ठीक है। मेडिकल कॉलेज जाओगे आईपैड का बड़ा काम आता है, तो तुम्हें जरूरत होगी, वो जरूरत मैं तुम्हारी सॉल्व कर दूंगा, ठीक है। अब बोलोगे सर थोड़ा सा मिस हो गया तो, तो अगर आप थ्री फिफ्टी में थ्री सिक्सटी लाते हैं लेट्स से, तो मैं आपको स्टेथोस्कोप दूंगा। अगेन ये भी आपकी किताब से ज्यादा महंगा है, तो it is my way of redeeming your book for free. तो मुझसे इससे ज्यादा खुशी खुशी किसी से नहीं होगी कि मेरे पचास और सौ बच्चे आईपैड ले जाएं। तो मैंने सौ आईपैड ऑर्डर किया है, ठीक है, और मैंने पांच सौ स्टेथोस्कोप ऑर्डर किया। तो आई होप इतने बच्चे तो ले आएंगे नंबर, मेरी इज्जत और लाज रख लोगे। तो आई होप आप इस स्ट्रेटेजी को पूरा एंड टू एंड फॉलो करें, कुछ दिमाग लगाने की जरूरत ही नहीं है बेटा, जो पढ़ाया गया है it is more than sufficient. और ये आठ दस सालों के एक्सपीरियंस से आ रहा है, एक डॉक्टर बता रहा है तुम्हें ये सारी चीजें जिसने खुद नीट एग्जाम क्रैक किया, तो तुम्हें अपना दिमाग लगाने की जरूरत ही नहीं है बिल्कुल भी। बस जाइए, जो बताया गया है उसको इंप्लीमेंट कीजिए और नीट एग्जाम फोड़िए। अगर आप इस चैलेंज के लिए एक्सेप्ट कर रहे हैं, इस चैलेंज को एक्सेप्ट कर रहे हैं, तो हैशटैग रीस्टार्ट neet 2024 डाल दीजिए कमेंट सेक्शन में, और इस चैलेंज को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए। मुझे जितने बच्चों के तीन सौ साठ में तीन सौ साठ आएंगे, एक दो नहीं, अगर सौ के आए, दो सौ के आए, पांच सौ के आए, हजार के आए, मुझे किडनी बेच के भी आईपैड देना पड़ेगा, तो मैं आप सबको आईपैड दूंगा। तो फटाफट जाइए, इस किताब को परचेज कीजिए और अपनी NEET Biology की जर्नी को आसान बनाइए। और एक और बात बताइएगा, अगर आपको ऐसी किताब फिजिक्स और केमिस्ट्री के लिए भी चाहिए तो कमेंट सेक्शन में मेंशन कीजिए। अगर बहुत सारा कमेंट आता है तो मैं फिजिक्स और केमिस्ट्री की किताब भी लॉन्च करने का सोचूंगा।
इससे अफोर्डेबल कोर्स, इससे अफोर्डेबल किताब एग्जिस्ट नहीं करती मार्केट में, तो आपको दोबारा सोचने की भी कोई जरूरत नहीं है। On that note I am ending video. अगर तुम्हें मेरा काम और मेरी मेहनत पसंद आती है तो इस वीडियो को जरूर लाइक करना। ये चैनल थोड़ा अंडररेटेड सा है तो इस चैनल को शेयर भी बहुत कीजिए अपने दोस्तों के साथ और थोड़ी मेरी मदद कीजिए। Thank you, take care, bye bye and have a great day. Thank you.